दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने मोबाइल को कैसे अपडेट कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, आपको पता होगा कि जब आ, हमारा मोबाइल थोड़ा पुराना होता जाता है या आ, कंपनी कोई नए फीचर लेकर के आती है, नए यहाँ पे आ, अपने फीचर लाती है और जितने भी मोबाइल होते हैं उनमें अपडेट करती है, उनमें वहाँ पे सेंड करती है फीचर। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं सेटिंग्स में जाता हूँ। सेटिंग्स में जाने के बाद में यहाँ पे आप देखेंगे आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे आपको यदि यहाँ पे चेक करना पड़ेगा कि आपका मोबाइल अपडेट मांग रहा है या नहीं मांग रहा, यानी कि आपके मोबाइल में अपडेट अभी आया है, कंपनी ने सेंड किया है या नहीं किया। तो मैं अभी आपको दिखा देता हूँ। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे, हम स्क्रॉल करते जाएंगे और नीचे आप देखेंगे यहाँ पे आपको अबाउट डिवाइस का ऑप्शन दिखेगा। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने क्लिक किया। अब दोस्तों आपके मोबाइल में यहाँ पे अपडेट आया होगा, यानी कि कंपनी ने सॉफ्टवेयर डाला होगा आपके मोबाइल में। तो दोस्तों यहाँ पे ऊपर आपको दिखेगा, आप देख सकते हैं न्यू वर्जन अवेलेबल, और आप यहाँ पे देख भी सकते हैं ninety five point twenty three M B का है। अब दोस्तों यहाँ पे ये जो वर्जन है, नया अपडेट है मोबाइल में आता है, ये कई बार दोस्तों दो जी बी, तीन जी बी, चार जी बी तक के अपडेट होते हैं दोस्तों। तो ये आपके मोबाइल में इंटरनेट डेटा तो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी जा कर के आप अपडेट कर पाएंगे। तो आप या तो वाईफाई ऑन कर लीजिएगा या फिर इंटरनेट डेटा आप ऑन कर लीजिएगा, तो तब जा कर के आप यहाँ पे डाउनलोड कर पाएंगे। तो मैं ऊपर आप देखेंगे लिखा हुआ न्यू वर्जन अवेलेबल, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। मैं इस पर क्लिक कर दूँगा, यहाँ पे चेक होगा दोस्तों। अब चेक होने के बाद में यहाँ पे आप देखेंगे लिखा हुआ है अपडेट अवेलेबल, यानी कि यहाँ पे अपडेट अवेलेबल है गाइज। और यहाँ पे नीचे आप देखेंगे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखेगा। यदि यहाँ पे अपडेट नहीं आया होगा तो दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे डाउनलोड का वो भी नहीं दिखेगा ऑप्शन, और यहाँ पे आपको इस स्क्रीन पे आपको लिखा हुआ दिखाई देगा सिस्टम अप टू डेट, ये आपको लिखा हुआ दिखाई देगा। अब दोस्तों इसके अंदर यानी जो अपडेट आता है कंपनी सेंड करती है तो वहाँ पे डिटेल भी भेजती है कि आखिर इस अपडेट में क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है this update improves system stability and performance and fixes an issue where new contact can not be added. यानी कि ये कंपनी ये कह रही है कि मेरे मोबाइल में जब मैं नए कॉन्टैक्ट ऐड करता था तो वो यहाँ पे ऐड नहीं हो पाते थे, तो उनको कंपनी ने इस को फिक्स किया है, इस प्रॉब्लम को फिक्स किया है। और यहाँ पे सिस्टम की stability and stability and performance को यहाँ पे इम्प्रूव किया है। तो ये इस इसके अंदर है, इस अपडेट के अंदर। तो जो भी अपडेट आता है कंपनी डिटेल्स भेजती है आखिर उस अपडेट में क्या आया है। तो यहाँ पे सिक्योरिटी बहुत अच्छी रहती है दोस्तों, हमको मोबाइल को अप टू डेट रखना चाहिए।
यदि हम नहीं रखते तो हमारे मोबाइल को यहाँ पे सिक्योरिटी का थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है। बाकी यहाँ पे हमको कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, तो हमको मोबाइल को अपडेट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है गाइज, आप नीचे डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे 95.23 MB का ये अपडेट है, तो डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद में इंस्टॉल एंड बूस्ट होगा, यानी कि ये आपका मोबाइल ऑटोमेटिक बूस्ट हो जाएगा। बूस्ट होगा मतलब ये रिबूट होगा, यहाँ पे आपका कोई भी डेटा डिलीट नहीं होगा। और यहाँ पे आप देखेंगे जब यहाँ पे रिबूट होगा आपका मोबाइल तो ये सॉफ्टवेयर अपने आप यहाँ पे डल जाएगा। आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत होगी तो आप इंस्टॉल कर लीजिएगा, अदरवाइज़ ऑटोमेटिक इंस्टॉल हो जाता है। ठीक है गाइस, तो इस तरीके से आप अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर डाल सकते हैं, अपने मोबाइल को अपडेट कर सकते हैं। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिएगा।